नमस्कार दोस्तों मैं संद्या मेरी किचन में आपका स्वागत है तो चलिए बनाते हैं आज की दिस आज हम आलू का पराठा एक नहीं ट्रिक से बनाने वाले हैं तो हम आलू उबलने के लिए रख देते हैं आलू अगर आप इस तरीके से उबा लेंगे तो आपके अलू के अंदर पानी नहीं वरेगा और आलू फटेंगे भी नहीं तो पहले एक छलनी रख ले उसमें और फिर आप अपने आलू रखें पानी इसमें थोड़ा ही डाले इस तरीके से आलू को बाले आलू बल चुके हैं और मैं आलू प्राठा बना लिए उसके लिए मैंने दो पोटोरी आटा लिया है उसमें में आधा चमच नमंग डाल देते हैं और थोड़ी शी अजवाएन डाल देते हैं मन पोट्चन मस्से भी कम छोटे वार लिए और थोड़ा सा स्मीन देशी गी एक चमच मोयन पर लिए रिफाइंड ओयरी भी आप डाल सकते हैं थोड़ी सी में कसूरी मेथी डाल लिए राठा और पूरी में कसूरी मेथी ज़रू डालने चाहिए और हम इसका अच्छा सा दोर लगाते हैं इसको मिक्स करते हैं अच्छा सा अच्छा सा अच्छा आप भी आप दोर लिए राठा हैं मेरा अटाबन करके त्यारें दस मिनाट के लिए मैं से रख देती है अपने हाटे को दो मिनाट तक जरू होगी थे आलो हम ग्रेट कर लेते हैं एक आलो बल चुके हैं एक छोटी चमाच चमिस में नमक डालेंगे थोरा नमक हमने आटे में भी डाला है और यह वह मसाला है जो मैंने अपने वीडियो के भनाया है इसमें सोप धनिया जीरा पाली मीच पदीना और चाने के कुछ वह भी हैं उने चने यह मैं डालोंगे दो चोटी चमच और आदा चमाच चिली फ्लैक्स डालेंगे अगर आपके पास आदा का लिए नहीं तो लाल साबुत मीच को रोस्ट करके और ठंडा करके उसको जड़ ज़ारा कर लिए तो चिली फ्लैक्स आपको मिल जाएगे और थोड़े से मैस में डालेंगे और यह आनोंगे यह ओप्शनल है आपके पास वह तो डालें नहीं को जालेंगे और थोड़ा सा में इसमें हिंग डालेंगे दो पिंच और इसको मैं टमाटर के पाउडर से बना रहे हूं इसमें टमाटर को टूप में सुखा कर पाउडर बनाया हुआ है यह मैं इसमें डालें दो चम्मच इससे बिल्कुल मैगी जैसा टेस्ट आएगा पराठे का इसमें में डाल देते हैं कटीवी बारी प्याज एक हरी मिरज और दनिया इसको मिक्स कर लेते हैं कि नमक आप अपने स्वात के अंशार डाले और टमाटर से बना पराठा बहुत ही तेस्ट लगता है विल्कुल मैगी जैसा इसका टेस्ट आता है अगर आपके पास टमाटर नहीं है तो मेरी वीडियो देखकर बना बना सकते हैं अगर आप भी टमाटर का पावडर बनाना चाहते हैं तो मैं आपको डिस्क्रेप्शन बॉक्स में लिंक भेज दूँगी और अगर नहीं बना सकते हैं तो आप टमाटर को फद्दू कस करके और थोड़ा सा फ्राइ करके उसको अपने आटे के अंदर आलू के साथ गूत ल आटा हमारा तैयार है अब हम पराठे बनाने शुरू कर देते हैं और उसके लिए हमें प्लाथन हमने प्लाथन लिया है जिससे हम लोई पे आटा लगाकर रोटी बनाएंगे इसको हम अलग बरतन में लेंगे और इसको अलग ही रखना है नहीं तो इसमें रोटी का मौस्च प्लाथन चरा जाता है और की वज़े से जब हम इसे पूरी ड्रम यह में डाल देते हैं तो हमारा पूरे ड्रम का आटा खराब जाता है तो इसके लगने लग जाते हैं तो इससे गाएं की रोटी बना सकते हैं अगले दिन चोटी चोटी पेडिया बना लीचे इतने आटे को बनाने में मेरा एक गिलास एक गिलासी छोटे वाला एक कप पानी लगा है मैंने दो कप लिया था कर दो कर दो यह पराठा भी चुका है अब हमारा तवा गरम हो चुका है हम पराठा बनाते हैं पराठा मैंने तवी पर डाल दिया है तवा चागरम होना चाहिए अभी तो मेरी गेस तेज है अभी जब पराठा में पलड़ दूँगी तेल लगा दूँगी तब मैं इसको पंपर दूँगी अच्छे से सिखने देते हैं तब उसको पलड़ते हैं यह मिर्च मैंने मोटी मोटी इसले डाली थी बच्चों को हरी मिर्च का टेस्स जादा अच्छा में लगता तो बच्चे बाद में लिकाल देते हैं इसले मैंने मोटी मोटी डाली थी बारीक उनके मुह में आती है तो मिर्ची लग जाती है तो में देशी गी सेस को बना रहीं आप रख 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 अजय है उनके में लगती है, कट हो और देशी तो लुओ रखoryında इसलेशगी लक्योंख रख रち voi बे diffé, रहां है क्ली है रखि में आप रख रखbor faknoM क्ली है वे अ क्ली में सूब başका सμय है वे ओाल–डोंड़ों इसमें डालने ते थोड़ा से कालन लान चुक्ति बाद जीरा पावडर थोड़ा से काले मेज पावडर और पराठा बन करके तयार है आप इस तरीके से टमाटर का पराठा टमाटर रोगा आलू को मिक्स करके पराठा बना सकते हैं और बताए मेरी वीडियो कैसे बनी है और मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें धन्यवाद